कॉंग्रेस के प्रदेशा दैज असोख कवर ने कॉंग्रेस भवन में लीग कारिया करताओं की बैक है प्रैस वारता को किया संबध्य असोख तवर ने दिया है बड़ा बयान सरकार पर लगाए हैं हजारों करोड़े रूपे के घोटाले कारों वहीं उन्होंने भाजपा सरकार के साथ साथ इनेलों पर विस्सादा निसाना भाजपाकों का बदलू है बदलू करने वाली सरकार चार सालों में रही है सरकार बिलकुल पूरी तरह से विफल वहीं इनेलो द्वारा प्रदेश कारिया करनी की बैठक में असोख तवर ने कहा कि इंडियन नेशनल लोग दल अब चाहें मीटिंग करे या कुछ और इनेलो अमर सिंग जानी के साथ और जाने डॉक्टर असोख तवर ने क्या बयान दिया बार बार उनसे जो वाइदे किये गए कम से कम 20 बार पिछले और यह मैं कम से कम बोल रहा हूं ज्यादा इससे ज्यादा भी हो सकती है पिछले चार वर्षों में रोडवेज के करमचारियों को सडकों के उपर उतरना पड़ा चक्का जाम करना पड़ा और मैं समझता हूं कि ऐसे ही और भी तमाम जो करमचारी हैं उनकी भी आलत कोई इनसे बहतर नहीं है पुरी संजीत्गी के साथ समय दुन शीर्ता के साथ जिम्मेदारी के साथ मुख्यमंत्री जी को और परिवर्मंत्री को मैं समस्ता हूँ कि उनकी बात सुननी चीए अब समय बहुत कम बचा है उनकी मांगों को पुरा करना चीए और नीजी करन जो लगातार इनका प्रियास है रोडवेज से लेकर के अलग-अलग विभागों का अब नीजी करन बंद होना चीए कि जब सस्ते में लोग त्यार हैं अपनी बसे लगाने के लिए पहली बात तो महंगी बसे उसमें क्यों हो कर रहे हैं ऐसा लगता है कि हजारो करोट रुपे का गोटाला ये पहले से ही अल्रेडी त्या हो चुका है और मैं समझता हूँ कि इसी लिए सरकार जिद के ओपर अड़ी हुई है कही न कही रस्टाचार का इसमें मामला साथ में निकल कर क्या है तो सरकार को पुरे विचार करना चीए और रोडवेज को जो परमचारी है उनको मैं समझता हूँ कि समझा करके दुबार है अब बता रहें कि कोई और दूसरे ज़र उदर से ट्राइवर मगाया जा रहे हैं। पुलिस के जबानों के पहले ही पुलिस वालों की क्या स्थिती है या आप सब जानते हैं प्रदेश को पूरी तरीके से बरबाद करने का काम किया है, लोगों को विवाजित किया है, जाती और धरम के नाम पर, और इसी नहीं है, चार साल उनके हैं, केंद्र की सरकार के साड़े चार साल है, हमने ये क्यार करवाया है, हमारा जन संपर का भियान वो शुरू हो चुका है नोतारिक से आज भी में हमारी मीटिंग है, ये मोधी सरकार की विफलता का पूरा चार्ट है, ये प्रदेश की सरकार का है, खटर सरकार ने क्या किया क्या नहीं किया, ये उसका सारा काला चिट्था है, ये यूपिय और पांच तहरे के पूंफिलेट लेगा उसके साथ साथ कॉंग्रेस के लिए लोकी गरीब पार्टी है और मैं समस्ता हूं कि गरीब पार्टी में हमेशा आजादी की लड़ाई से लेकर के आज तक लोगों के सहयोग सही कॉंग्रेस ने देश और प्रदेश की समाज की लड़ाई लड़ने का काम किया है गरीब किसान इने लोग और जो लोग आने वारे समय में जोटा परचार करके, भार्मक परचार करके, लोगों की भावनाई बढ़ता करके, सत्ता हथियाना चाहते हैं, उनको एक करारा जिवाब है। लाते हैं कि हर्याना देश के अंदर पहला परदेश होगा, जहां पराली पूरी तरीके से, हम किसानों की सहमती के साथ, उसको हम अच्छे तरीके से उनको बोनस दे करके, जो भी उसका समादान निकल सकता है, मशीने दे करके, बड़ी मशीने उसमें लाई जाएं, उसको सबस को कि अभी से दिल्ली के अंदर पूरा जो है, वो परदोशन लेवल बहुत बढ़ना शुरू हो गया है, लोगों को बहुत तरह की समझ्चा हैं, और इसका जो है, सहित के उपर भी और पूरे प्रयामन के उपर असर पड़ता है, तो पसानों को जहां हम एक तरफ जोर्द करने की कोशिश करते हैं, आप केस बनाने की बात करें, वहीं मैं समझता हूं कि उनको हम तालमेल के साथ, प्यार से अगर उनके साथ इस काम को करेंगे, तो इसके बैतर परदाम हो सकते हैं, तो सरकार को बजाए इसके कि हम हर चीज में करें, ठोस कदम उठाने चाहिए, रन करें, अब जो है मामला पूरी तरी, हम तो पहले भी करें, मामला तो पहले ही निकल चुका था, लेकिन अब तो बहुत कोशा दूर चला गया है, जहां आयनल्दी हमेशा कहती थी कि कॉंग्रेस में मुख्यमंतरी पत के इतने मुईदवार हैं, लेकिन यहां तो मैं समझता ह कि इने लोग कि इस दिशा में आके बढ़ रही है, पूरी तरीके से लोगों ने जो जनादेश दिया था, इन लोगों ने अपमान किया, और खास तोर से अगर सिरसा पार्लेमेंट की बात करें, तो मैं समझता हूं कि अब इने लोग जिस तरीके से तूटने की काकार पर है उन सब साथियों को जो इने लोग के वरिष्ट नेता हैं, दूसरे कारे करता हैं, जो इस फूट से, जूट से, लूट से और पुनी संगर से तंग आ चुके हैं, उनको मैं कॉंग्रेस में आने का आवान करता हूं, जो लोग अपमान करते हूं पगडियों का, आप सब ने अब ही है, कि किस तरीके से मामला तारा, पीछे हमने, सम्मान, नाम रेली, रेली का सम्मान रेली, लेकिन वहाँ, गरीब کا, किसान का, मजदूर का, और दरित कार्य करता हूं को, उस पार्टी का किस तरीके स्ष से अपमान हूँए, ये हमने समने देखा हैं, इसलिए, अब मिटिंग ले ले, कुछ ले ले, मिटिंग करें, सिटिंग करें, अब जो है मामला पूरी तरीका, हम तो पहले भी करें, मामला तो पहले ही निकल चुका था, लेकिन अब तो बहुत कोसर दूर चला गया है, जहाँ I.N.L.D. हमेशा कहती थी कि कॉंगरेस में मुखे मंतरी पद के इतने मुईदवार हैं, लेकिन यहाँ तो मैं समझता हूँ कि मुखे मंतरी पद का उन्होंने तो घोशित कर रख़गा कि एक याद्मी मनेगा, लेकिन उसके बावसुत भी चार लोग एक साथ नहीं रह सकते हैं, एक ही परिवार के लोग, तो आप समझ सकते हैं कि इने लोग कि इस दिशा में आके बढ़ रही है, पूरी तरीके से लोगों ने जो जनादेश दिया था, उसका इन लोगों ने अपमान किया, और खास तोर से अगर सिरसा पार्लेमेंट की बात करें, तो मैं समझता हूँ कि अब इने लोग जिस तरीके से तूटने की काकार पर है, उन सब साथियों को जो इने लोग के वरिष्ट नेता हैं, दूसरे कारे करता हैं, जो इस फूट से, जूट से, लूट से, और पुनी संदर से तंग आ चुके हैं, उनको मैं कॉंग्रेस में आने का आवान करता हूँ, जो लोग अपमान करते हों पगडियों का, आप सबने देखा भी है, किस तरीके से मामला सारा पीछे हमने, वहां किस सम्मान रेली, लेकिन वहां गरीब का, किसान का, मजदूर का, और दनित कारे करताओं का, उस पार्टी का किस तरीके से अपमान हुआ, ये हमने सबने देखा हैं, इसनिए